हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि आगे क्या होगा इसे लेकर मैं थोड़ी सी परेशान हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I am slightly worried about what will happen next. I am slightly worried about what will happen next. कह रही है कि आगे क्या होगा इसे लेकर मैं थोड़ी सी परेशान हूँ। यहाँ पर थोड़ी सी के लिए यूज हुआ है स्लाइटली का। I am slightly worried about what will happen next. मेरे पास भी ज़्यादा समय नहीं है। I don't have much time either. I don't have much time either. कह रही है कि मेरे पास भी ज़्यादा समय नहीं है। I don't have much time either. ये जितनी जल्दी ख़त्म हो जाए उतना अच्छा। तो यहाँ पर ये किसी लपड़े में फंसी हुई है, कह रही है कि ये लपड़ा यानी कि जो मामला है जितनी जल्दी ख़त्म हो जाए उतना अच्छा। तो इसके लिए मैं एक स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं। यहाँ पर होगा the sooner it's over the better. The sooner यानी जितनी जल्दी ख़त्म हो जाए, the sooner it's over the better, उतना अच्छा। इसी स्ट्रक्चर का यूज़ करिए कुछ और सेंटेंस देखते हैं ताकि अच्छे समझ जाएं। यहाँ पर ये कह रही है कि वो किसी भी वक्त यहाँ होगा, तुम जितनी जल्दी निकल जाओ उतना अच्छा। इसे इंग्लिश में बोलेंगे he will be here at any minute. He will be here at any minute. वो किसी भी मिनट यहाँ होगा। The sooner you leave the better. तुम जितनी जल्दी निकल जाओ उतना अच्छा। The sooner you leave the better. यहाँ पर ये कह रही है कि हमारे पास उस पर भरोसा करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। इस इंग्लिश में बोलेंगे we have no choice but to trust him. We have no choice but to trust him, यानी हमारे पास उस पर भरोसा करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। We have no choice but to trust him. तुम जितनी जल्दी ये समझ जाओ उतना अच्छा। तो यहाँ पर भी इस स्ट्रक्चर का यूज होगा, कह रही है कि तुम जितनी जल्दी ये समझ जाओ उतना अच्छा। The sooner you understand this the better. The sooner you understand this the better, यानी तुम जितनी जल्दी समझ जाओ उतना अच्छा। The sooner you understand this the better. लगता है आज तुम्हारा मूड ठीक नहीं है। इस इंग्लिश में बोलेंगे you don't seem to be in a good mood today. You don't seem to be in a good mood today, यानी लगता है आज तुम्हारा मूड ठीक नहीं है। You don't seem to be in a good mood today. क्या मैंने जो कहा उसे लेकर तुम मुझसे नाराज हो? यहाँ पर इससे पूछ रहा है कि are you angry with me for what I have said. Are you angry with me for what I have said. क्या मैंने जो कहा उसे लेकर तुम मुझसे नाराज हो? Are you angry with me for what I have said. I am sorry if I caused you any trouble. कह रहा है कि मुझे माफ़ करना अगर मेरी वजह से तुम्हें कोई ट्रबल हुआ हो, कोई परेशानी हुई हो। I am sorry if I caused you any trouble. मुझे खुशी है कि तुम यहाँ मेरे साथ हो। यहाँ पर ये किससे कह रहा है कि I am glad you are here with me. I am glad you are here with me, यानी मैं खुश हूँ कि तुम यहाँ मेरे साथ हो। I am glad you are here with me. अगर तुम्हारा स्कूल जाने का मन नहीं कर रहा तो मत जाओ। आगे कह रहा है कि if you don't feel like going to school then don't go.
If you don't feel like going to school then don't go, यानी अगर तुम्हारा स्कूल जाने का मन नहीं है या मन नहीं कर रहा तो मत जाओ। If you don't feel like going to school then don't go. आगे बोल रहा है कि जो तुम्हें सही लगे वो करो। इस इंग्लिश में बोलेंगे do what you feel is right. Do what you feel is right, यानी जो तुम्हें सही लगे वो करो। Do what you feel is right. अगर तुम चाहो तो कल मैं आधे दिन की छुट्टी ले सकता हूँ। इसे थोड़े ध्यान से देखना है। इससे कह रहा है कि अगर तुम चाहो तो कल मैं आधे दिन की छुट्टी ले सकता हूँ। इसे इंग्लिश में इस तरीके से बोला जाएगा tomorrow I can take a half day off if you want. Tomorrow I can take a half day off if you want. अगर तुम चाहो तो कल मैं आधे दिन की छुट्टी ले सकता हूँ। Tomorrow I can take a half day off if you want. मैं नहीं चाहता तुम वहाँ अकेली जाओ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I don't want you to go there alone. So friends यहाँ पर देयर आएगा। I don't want you to go there alone, यानी मैं नहीं चाहता तुम वहाँ अकेली जाओ। I don't want you to go there alone. अगर तुम बुरा ना मानो, कहना चाह रहा है कि अगर तुम्हें कोई ऐतराज़ ना हो, तुम्हें कोई आपत्ति ना हो, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे if you don't mind. If you don't mind यानी अगर तुम बुरा ना मानो, if you don't mind I will go along with you, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। If you don't mind I will go along with you, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। जब तक हम वहाँ पहुँचेंगे मीटिंग ख़त्म हो चुकी होगी। तो इन्हें कोई मीटिंग अटेंड करनी थी, लेट हो गए काफ़ी, तो कह रहा है कि the meeting will have finished by the time we get there. The meeting will have finished by the time we get there, यानी जब तक हम वहाँ पहुँचेंगे मीटिंग ख़त्म हो चुकी होगी। ना जाना ही बेहतर है, कह रहा है कि it's better not to go. It's better not to go, यानी ना जाना ही बेहतर है। It's better not to go. अगर हम मिलकर काम करें तो ऐसा कुछ नहीं है जो किया नहीं जा सकता। सो फ्रेंड्स यहाँ पर ये बोल रहा है कि there is nothing that can't be done, यानी ऐसा कुछ नहीं है जो किया नहीं जा सकता। There is nothing that can't be done if we work together, अगर हम मिलकर काम करें। इफ वी वर्क टुगेदर, अगर हम मिलकर काम करें, there is nothing that can't be done, ऐसा कुछ नहीं है जो किया नहीं जा सकता। मेरी माँ मेरे अकेले वहाँ जाने के लिए राज़ी नहीं होगी। सो फ्रेंड्स यहाँ पर ये अकेले कहीं जाना चाहती है तो फिर कह रही है कि मेरी माँ अकेले मेरा वहाँ जाने के लिए राज़ी नहीं होगी। इस इंग्लिश में बोलेंगे my mother will not consent, यानी मेरी माँ राज़ी नहीं होगी। My mother will not consent to my going there alone, मेरे वहाँ अकेले जाने के लिए। My mother will not consent to my going there alone, मेरी माँ मेरे वहाँ अकेले जाने के लिए राज़ी नहीं होगी। हमें कुछ और सोचना होगा। इस तरीके से हम बोल देते हैं ना कि हमें कुछ और सोचना होगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे we have got to think of something else. We have got to think of something else, यानी हमें कुछ और सोचना होगा। We have got to think of something else. डरो मत, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें कुछ नहीं होगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे don't be afraid, nothing will happen to you as long as I am with you.
Don't be afraid nothing will happen to you as long as I am with you. कह रहा है कि डरो मत, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें कुछ नहीं होगा। Don't be afraid nothing will happen to you as long as I am with you. तुम बच्चे जानते हो तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए। तो कुछ बच्चे ऐसी जगह आ गए जहाँ पे उन्हें आना नहीं चाहिए था, बच्चों के लिए वो जगह मना थी। तो यहाँ पर ही उनसे कह रहा है कि यू किड्स नो, यानी तुम बच्चे जानते हो, you kids know you are not suppose to be here. You are not suppose to be here इसका मतलब होता है कि तुम, तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए, यानी कि तुमसे उम्मीद की जाती है कि तुम यहाँ ना हो। तो कह रहा है कि यू किड्स नो, तुम बच्चे जानते हो, you are not suppose to be here, तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए, तुमसे उम्मीद की जाती है कि तुम यहाँ ना हो। आगे कह रहा है कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो हम आधे घंटे में वहाँ पहुँच जाएंगे। इस इंग्लिश में बोलेंगे इफ़ एवरीथिंग गोज वेल, यानी अगर सब कुछ सही से जाता है, अगर सब कुछ सही रहा, if everything goes well we will get there within half an hour, तो हम आधे घंटे में वहाँ पहुँच जाएंगे। If everything goes well we will get there within half an hour, अगर सब कुछ रहा तो हम आधे घंटे में वहाँ पहुँच जाएंगे। मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं जो समय पर नहीं आते। इस इंग्लिश में बोलेंगे I don't like people who don't come on time. I don't like people who don't come on time, यानी मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं जो समय पर नहीं आते। I don't like people who don't come on time. लगता है हम बहुत लेट आए हैं। इस इंग्लिश में बोलेंगे we seem to have come too late. We seem to have come too late, यानी लगता है हम बहुत लेट आए हैं। We seem, we seem to have come too late. मुझे लगता है पार्टी पहले ही ख़त्म हो चुकी है। इस इंग्लिश में बोलेंगे I think the party is already over. I think the party is already over, मुझे लगता है पार्टी पहले ही ख़त्म हो चुकी है। I think the party is already over. भूतों में, भूतों में विश्वास नहीं करती और ना ही तुम्हें करना चाहिए। तो यहाँ पर ये कह रही है कि मैं भूतों पर विश्वास नहीं करती और ना ही तुम्हें करना चाहिए। इस इंग्लिश में बोलेंगे I don't believe in ghosts and neither should you. I don't believe in ghosts and neither should you, यानी मैं भूतों पर विश्वास नहीं करती, तुम्हें भी नहीं करना चाहिए, इसलिए मुझे डराने की कोशिश करना बेकार है। That's why it's useless trying to scare me. That's why it's useless trying to scare me, इसलिए मुझे डराने की कोशिश करना बेकार है। That's why it's useless trying to scare me. So friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर आप इस तरीके और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching this video friends.